नमस्कार, हमारे YouTube channel kaushik classes में आपका स्वागत है। आज हम फिर से सुभद्रा कुमारी चौहान जी की कविता का भाग तीन लेकर आए हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। महलों ने दी आग, झोंपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी। कि महलों ने तो आग दी और झोंपड़ी में ज्वाला सुलगाने का मतलब है कि चिंगारी पैदा करना, कि सब लोग एक साथ इकट्ठे हो गए, कि आम जनता भी साथ हो गई थी। यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतर्मन से आई थी और जो इस स्वतंत्रता की जो चिंगारी थी, कि युद्ध की जो चिंगारी थी, वो अंतर्मन मतलब हृदय के अंदर से आई थी। झांसी चेती, दिल्ली चेती, लखनऊ लपटे छाई थी। कि झांसी भी चेत गई थी, कि झांसी भी जाग गई थी, दिल्ली भी जाग गई और लखनऊ में भी ये लपटें फैलती चली गई। मेरठ, कानपुर, पटना ने भारी धूम मचाई थी और मेरठ और कानपुर और पटना ने भी खूब धूम मचा दी थी कि वो भी साथ खड़े हुए कि अब विद्रोह करना है और अंग्रेज़ों को यहाँ से भगाना है। जबलपुर, कोल, कोल्हापुर में भी कुछ हलचल उकसानी थी और जो जबलपुर और कोल्हापुर था उसकी रियासतों में भी दिखाई देने लगा था कि उसमें भी वो विद्रोह के भाव जगाने थे और उन्हें जगाना था। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी कि बुंदेलों के हर व्यक्ति के मुंह से हमने ये कहानी और ये गीत सुनते चले आ रहे थे कि खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, कि खूब लड़ती चली गई लक्ष्मीबाई मर्दों की तरह, ऐसी jhansi ki rani थी। इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कई वीरवर आए काम और जो इस स्वतंत्रता का महायज्ञ मतलब महान जो कार्य था, आज़ादी का जो महान कार्य था, उसमें बहुत सारे वीर व्यक्ति भी काम आए। नाना धुनपत तातिया चतुर अजीमुल्ला सरनाम था। यहाँ नाना धुनपत थे, तातिया का मतलब तात्या टोपे थे और चतुर अजीमुल्ला सरनाम भी थे। अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम थे। अभिराम मतलब सुंदर कहा सके और सरनाम का मतलब होता है प्रसिद्ध थे कि यहाँ पर सारे के सारे से कि अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक सभी कैसे थे, बहुत सुंदर थे और वीरता के को बिगुल बजाने वाले थे कि अपनी प्रसिद्धि का। कौन कौन, दोबारा से देख लो, नाना धुनपत, तात्या टोपे, चतुर अजीमुल्ला ऐसे प्रसिद्ध व्यक्ति थे और सरनाम का मतलब प्रसिद्ध। अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम थे। भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम, कि भारत के इतिहास गगन मतलब इतिहास रूपी जो आकाश है उसमें ये नाम अमर रहेंगे, हमेशा इतिहास में अमर रहेंगे। लेकिन आज जुर्म कहलाती है उनको जो कुर्बानी थी।
लेकिन आज जुर्म मतलब कि अपराध कहलाती है कि जो उन्होंने कुर्बानी दी वो अपराध कहलाती है। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी कि बुंदेलों के मुंह से हमने ये कहानी सुनी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी कि मर्दों की तरह लड़ती चली गई, ऐसी वाली jhansi ki rani थी। जब उन्होंने बिगुल बजाया विद्रोह का तो उसे उन्होंने अपराध समझा लोगों ने, किन्होंने? अंग्रेजों ने। तो यहाँ पर उनके लिए कहा गया। तो ऐसे सारे वीर वहाँ पर खड़े हो गए युद्ध करने के लिए। इनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में। इनकी गाथा को छोड़कर हम झांसी के मैदान में की तरफ चलते हैं, जहाँ की रानी लक्ष्मीबाई ने युद्ध का बिगुल बजा दिया था, लड़ने को तैयार हो गई थी। ये किससे? अंग्रेज़ों से। जहाँ खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में, और जहाँ लक्ष्मीबाई अंग्रेज़ों से लड़ने के लिए युद्ध क्षेत्र में वीर पुरुष की भांति डटकर खड़ी हो गई है। लेफ्टिनेंट वाकर आया पहुंचा, आगे बढ़ा जवानों में, और जो वहाँ पर लेफ्टिनेंट वाकर अपनी विशाल सेना के साथ वहाँ पर आ गया और जो सैनिक है, जवान है, उनके आगे आकर खड़ा हो गया। रानी ने तलवार खींची, हुआ द्वंद्व आसमानों में। और रानी ने क्या किया? तलवार खींची कि युद्ध के लिए खड़ी हो गई वो निडरता के साथ। और आसमान मतलब सामान, समान दोनों ने, मतलब कि वो डरी नहीं और उनके सामने खड़ी होकर एक युद्ध करने को के लिए खड़ी हो गई। द्वंद्व का मतलब यहाँ पर एक कहना है कि आ, दो व्यक्तियों के बीच में युद्ध हो रहा था। किसके बीच में? अंग्रेज शासक वाकर के बीच में और लक्ष्मीबाई के में। जख्मी होकर वाकर भागा, उसे अजब हैरानी हुई कि और यहाँ पर जब युद्ध हो रहा था तो उस समय वाकर घायल हो गया था और वो भाग गया और रानी की वीरता को देखकर उसे आश्चर्य हुआ। बुंदेल हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी कि बुंदेलों के व्यक्तियों के हर व्यक्ति के मुंह से हमने ये कहानी सुनते चले गए कि किस तरह से वो लड़ती चली गई, मर्दों की तरह युद्ध में और अंग्रेज़ों से लोहा लेती चली गई। ऐसी jhansi ki rani लक्ष्मीबाई थी। विजय मिली पर अंग्रेज़ों की फिर सेना घिर आई थी कि विजय तो मिली थी लेकिन जो अंग्रेजी की, की सेना थी वो फिर से घिर आई थी। अब के जनरल स्मिथ सम्मुख था, उसने मुंह की खाई थी। और अब की बार क्या था, रानी के सम्मुख जनरल स्मिथ लड़ने को खड़ा हो गया था। काना मंदरा सखियां रानी के संग आई थी और वहाँ पर जो उनकी लक्ष्मीबाई की जो का, काना और मंदरा नामक जो सखियां थी वो भी युद्ध में खड़ी हो गई थी।
युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी और युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भी भारी मार मचाई थी। अपने जो विद्रोही थे कि कहने का तात्पर्य जो अंग्रेजी दुश्मन थे उन पर टूट पड़ी थी वो। पर पीछे होरुज आ गया, हाय गिरी अब रानी थी कि पीछे से ही वो होरोज आ गया था और रानी पूरी तरह से घिर गई थी। बुंदेल हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी कि बुंदेलों के मुंह से हमने ये सुनी कहानी थी कि खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी की मर्दों की तरह अंग्रेज़ों से लड़ती चली गई, ऐसी jhansi ki rani laxmi bai थी। तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्य के पार और फिर भी रानी क्या करती रही, चारों तरफ से घिर गई थी, फिर भी वो सैनिकों से पार चली गई, उनको मारती चली गई अंग्रेज़ों को और आगे बढ़ती चली गई। किंतु सामने नाला आया था, वह संकट विषम अपार था। और लेकिन जैसे जैसे वो उन सैनिकों को मारती हुई आगे बढ़ रही थी तभी सामने नाला आ गया और ये संकट सबसे ज़्यादा कठिन था, सबसे ज़्यादा भयानक था। घोड़ा अड़ा, नया घोड़ा था, इतने में आगे सवार। और ये घोड़ा कैसा था, रुक गया था, अड़ गया था कि नहीं आगे नाला पार नहीं किया जा सकता। और क्योंकि नया घोड़ा था और इतने में ही जो अंग्रेजी के जो सैनिक थे वो वहाँ पर आ गए। रानी एक शत्रु बहुतरे होने लगे वार पे वार। और रानी तो एक थी लेकिन शत्रु कितने थे, बहुत सारे, बहुतरे मतलब बहुत ज़्यादा थे। और एक ऊपर नीचे वार होते चले गए कि रानी को उन्होंने चारों तरफ से घेर लिया। घायल होकर गिरी सेहनी, और घायल होकर गिर गई थी। सेहनी मतलब शेरनी, वीर स्त्री, वीर कह सकते हो आप। उसे वीर गति पानी थी कि उसे तो वीर गति प्राप्त करनी थी, अर्थात उसे तो मरना था। बुंदेल हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी कि बुंदेलों के मुंह से हमने ये कहानी सुनी थी कि किस तरह से एक शेरनी की भांति वो घायल होने पर भी लड़ती चली गई अंग्रेज़ों से और उनको मारती चली गई और आगे बढ़ती चली गई। और ये कहानी हमने बुंदेलों के हर व्यक्ति के मुंह से हमने सुनी थी कि किस तरह से jhansi ki rani laxmi bai ने मर्दों की तरह खूब लड़ा और अंग्रेज़ों को मार गिराया। रानी गई सिदार, चिता अब उसकी दिव्य सवारी थी कि रानी तो अब सिदार गई, उनकी का देहांत हो गया, वो स्वर्ग सिधार गई। चिता अब उसकी दिव्य सवारी थी और जो उसकी चिता थी वो एक दिव्य सवारी की तरह थी, अलौकिक सवारी की तरह हो रही थी। मिला तेज से तेज, तेज की वह सच्ची अधिकारी कि यहाँ पर वो कहना चाहते हैं कि एक तेज मतलब यहाँ ईश्वर का रूप ही बताया जाता है कि तेज का अंश मिलता चला गया कि ईश्वर से वो ईश्वर का ही रूप थी और ईश्वर से ही में ही मिल गई थी और वो उसकी सच्चा अधिकार था।
अभी उम्र केवल कुल तेईस की थी, कि उसकी उम्र केवल तेईस की थी। मनुष्य नहीं वह अवतारी थी, वह मनुष्य नहीं थी, एक अवतार थी, ईश्वर का अवतार थी। हमको जीवित करने आई बन स्वतंत्रता की नारी थी, कि हमको वो जीवित करने वाली आई थी और वो आज़ादी की नारी थी, कि हम लोगों को इस अंग्रेज़ों से आज़ाद करने आई थी। दिखा गई पथ सिखा गई हमको जो सीख सिखानी थी, कि वो हमको रास्ता दिखा गई, पथ मतलब रास्ता दिखा गई और हमको सिखा गई कि वो सीख कि अंग्रेज़ों से हमें बंद कर नहीं रहना, उनके अत्याचारों को नहीं सहना, बल्कि अपनी आवाज़ को उठाना है। तो इसी के लिए उन्होंने कहा, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी, कि बुंदेलों के मुंह से हमने ये कहानी सुनी थी कि खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, कि खूब लड़ी मर्दों की तरह ऐसी झांसी वाली रानी थी। जाओ रानी याद रखेंगे हम कृतज्ञ भारतवासी, कि जाओ रानी हम तुम्हारे उपकार को हमेशा याद रखेंगे। यह तेरा बलिदान जगाएगा स्वतंत्रता का अविनाशी, कि ये जो तेरा बलिदान है वो हमें स्वतंत्रता के अमर, अविनाशी मतलब अमर को जगाता चला जाएगी, तो हम कि उसका इतिहास के पन्नों में नाम अमर हो जाएगा। किसका? jhansi ki rani का। होवे चुप इतिहास लगे सच्चाई तो को चाहे फांसी, कि चाहे इतिहास चुप हो जाए और चाहे सच्चाई को फांसी लग जाए, लेकिन हम कहते चले जाएंगे। हो मदमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे झांसी, कि हो मदमाती विजय, चाहे हम उस विजय को फहराएंगे और चाहे हमें गोली लग जाए, चाहे गोलों से झांसी को के ऊपर वार किए जाए, लेकिन हम हटेंगे नहीं, बल्कि उस पर विजय प्राप्त करेंगे। तेरा स्मारक तू ही होगी, तू खुद अमिट निशानी है। कि अमिट मतलब न मिटने वाली, स्मारक मतलब याद दिलाने वाली, कि याद करने वाली, कि तुम खुद ही ऐसी हो कि तुम्हारे जो ये कि वीरता की जो बातें हैं वो एक याद बनकर रहेगी और उसकी अमिट छाप सबके हृदय में छोड़ छोड़ती चली जाएंगी। ऐसी इंसानी मतलब ऐसा पहचान का चिन्ह है। बुंदेल हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी की। बुंदेलों के हर व्यक्ति के मुंह से हमने ये कहानी सुनी थी कि किस तरह से वो अकेली लड़ती चली गई अंग्रेज़ों से और वीर गति को प्राप्त हुई और अपनी छाप छोड़ गई। ऐसी मर्दों की तरह लड़ने वाली रानी लक्ष्मी बाई थी। आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, SHARE करें और चैनल को SUBSCRIBE करें। धन्यवाद।